Hello everyone, welcome to Currento Pedia. इस वीडियो में हम करेंगे Monthly Current Affairs January का भाग एक। और जनवरी को हम कवर करेंगे तीन पार्ट में, जिसका दूसरा और तीसरा पार्ट इसी चैनल पे अपलोड होगा बहुत जल्द ही। और इस वीडियो में हम करेंगे एक से लेके दस जनवरी के जितने भी इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन बन सकते हैं हम उन सबको डिस्कस करेंगे। और इस वीडियो में हम लगभग सौ क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और साथ ही में जो क्वेश्चंस रहेगा उसके साथ उससे रिलेटेड जो एक्स्ट्रा फैक्ट रहेंगे वो भी मैं आपको बताऊंगा, तो वो काफ़ी यूज़फुल रहेगा आपके लिए। तो इस वीडियो को आपको दो से तीन बार देखना है ताकि आपको जितने भी क्वेश्चंस मैंने डिस्कस किए हैं वो सारे आपको याद हो जाएं। और उस इसको देखने के बाद आप किसी भी एग्ज़ाम को किसी भी एग्ज़ाम को इंडिया में जिसमें करंट अफेयर पूछा जाता है उनको कॉन्फिडेंटली अटेंड कर सकते हैं। तो इस वीडियो लेक्चर की पीडीएफ अगर आपको डाउनलोड करना है तो हमारा टेलीग्राम चैनल Currento Pedia ज्वाइन करें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले हम कवर करेंगे इम्पॉर्टेंट डेज। चार जनवरी को मनाया गया वर्ल्ड ब्रेल डे। क्यों मनाया गया? क्योंकि इस दिन होता है लुइस ब्रेल का जन्मदिन। लुइस ब्रेल का जन्मदिन होता है, उसी दिन मनाते हैं वर्ल्ड ब्रेल डे। और ये हमने मनाना शुरू किया है दो हज़ार उन्नीस से, यानी ये तीसरा ब्रेल डे है, थर्ड वर्ल्ड ब्रेल डे है। और अभी हाल ही में मनाया डीआरडीओ ने एक जनवरी को मनाया अपना तिरसठवां फाउंडेशन डे, फाउंडेशन डे यानी स्थापना दिवस। और डीआरडीओ जो बना था वो नाइनटीन फिफ्टी एट को बना था और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है न्यू दिल्ली में। चेयरमैन है जी सतीश रेड्डी। प्रवासी भारतीय दिवस, प्रवासी भारतीय दिवस हमने मनाया नौ जनवरी को। क्यों मनाया? क्योंकि गांधी जी नौ जनवरी को ही साउथ अफ्रीका से इंडिया आए थे। साउथ अफ्रीका को साउथ अफ्रीका से इंडिया आए थे, इसीलिए हम नौ जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाते हैं। और इसकी जो थीम थी वो थी contributing to Atmanirbhar Bharat, contributing to Atmanirbhar Bharat. और आपको पता होगा कि लगभग तीन करोड़ तीन करोड़ भारतीय विदेशों में रहते हैं एनआरआई के रूप में, नॉन रेजिडेंस इंडियन के रूप में। और वर्ल्ड हिंदी डे हमने मनाया दस जनवरी को, वर्ल्ड हिंदी डे। और जो नेशनल हिंदी डे होता है वो होता है चौदह सितंबर को। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, नेशनल हिंदी डे चौदह सितंबर को। क्यों चौदह सितंबर को? क्योंकि नेशनल हिंदी दिवस यानी जो हिंदी सम्मेलन हुआ था उन्नीस सौ पचहत्तर में, ये हुआ था पहला नागपुर में। नागपुर में उन्नीस सौ पचहत्तर को हुआ था पहला हिंदी सम्मेलन चौदह सितंबर को, इसलिए हम मनाते हैं नेशनल हिंदी डे। और वर्ल्ड हिंदी डे मनाते हैं दस जनवरी को।
नेशनल यूथ डे हम मनाते हैं 12 जनवरी को। क्यों मनाते हैं? क्योंकि स्वामी विवेकानंद जी का बर्थडे है इसी दिन या जयंती है, तो इसलिए मनाते हैं 12 जनवरी को नेशनल यूथ डे। अब हम देखते हैं ऑबिचुरीज, यानी कितने लोगों की डेथ हो गई। तो इसमें क्वेश्चन ऐसा पूछा जाता है कि जैसे अगर ये पूछ लिया जाए कि इंदिरा जोसेफ जिनकी अभी हाल ही में डेथ हो गई, तो वो किससे संबंधित थे, यानी वो क्या थे, क्या थे, तो ये ऐसे क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इसमें ये थे रे ब्रॉडकास्टर, इसमें ऑप्शन आपको टिक करना है, रेडियो ब्रॉडकास्टर थे ऑल इंडिया रेडियो के, तो इनकी अभी हाल ही में डेथ हो गई। और इंडियन फुटबॉलर थे एंड ओलंपियन निखिल नंदी, इनकी भी डेथ हो गई अठासी साल की उम्र में। Air chief air vice marshal Ajit Lamba, इनकी भी डेथ हो गई। शांतनु मोहपात्रा उड़िया म्यूजिक डायरेक्टर थे, इनकी भी हाल ही में मृत्यु हो गई। और Olympic bronze and world cup winner hockey player Michael Kindo, Michael Kindo, इनकी भी डेथ हो गई। इंडिया ने जो 1975 में वर्ल्ड हॉकी कप जीता था उसके ये मेंबर थे। और कांग्रेस के लीडर यूनियन मिनिस्टर बूटा सिंह, इनकी भी डेथ हो गई। न्यूजीलैंड के test batsman John Fulton Reid, John Fulton Reid, इनकी भी डेथ हो गई। और नरेंद्र बुल कुमार, ये एक माउंटेनियर थे यानी पर्वतारोही थे, इनकी भी डेथ हो गई। और जो सियाचिन में सियाचिन में ऑपरेशन मेघदूत जो हुआ था उसमें इनका काफ़ी बड़ा रोल था। और इन्हों यही थे जो नंदा देवी पर्वत जो है उस पे सबसे पहले चढ़ने वाले या नंदा देवी चोटी पे सबसे पहले पहुंचने वाले ये थे कर्नल नरेंद्र बुल कुमार। और फॉर्मर मिनिस्टर विलास पाटिल का भी निधन हो गया अभी हाल ही में। कॉलिन बेल का भी निधन हो गया जो कि एक फुटबॉलर थे। एलन बुक्स, इनका भी निधन हो गया जो कि oldest living first class cricketer थे और इनकी डेथ हो गई सौ साल की उम्र में। और एक फैशन डिज़ाइनर थी सत्या पॉल, सत्या पॉल, इनकी भी डेथ हो गई। और एक कांग्रेस के लीडर थे माधव सिंह सोलंकी, इनकी भी डेथ हो गई तिरानबे साल की उम्र में। और सीनियर कांग्रेस लीडर और केरला के स्टेट मिनिस्टर थे के के रामचंद्रन, इनका भी निधन हो गया हाल ही में। तो अब हम लौटते हैं एमसीक्यू फॉर्मेट पे और हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो है इंडिया का पहला पॉलिनेटर पार्क, पहला पॉलिनेटर पार्क उत्तराखंड में जो कि खुला है वो कौन सी डिस्ट्रिक्ट में खुला है? तो ये खुला है नैनीताल में। पॉलिनेटर पार्क उत्तराखंड में खुला है नैनीताल में। और नैनीताल में कहाँ? हल्द्वानी में।
हल्द्वानी में खुला है नैनीताल में पहला पॉलिनेटर पार्क। और आपको याद होगा हल्द्वानी में ही खुला था green Ramayana park, green Ramayana park. और उत्तराखंड में ही खुला है लाइकेन पार्क, पहला lichen park. Snow leopard park यानी हिम तेंदुआ जो होता है उसके लिए उसका कंजर्वेशन सेंटर खुला है, स्नो लिपर्ड कंजर्वेशन सेंटर, ये भी उत्तराखंड में खुला है। और लाइकेन जो पार्क खुला है वो खुला है पिथौरागढ़ में, पिथौरागढ़ में। और नैनीताल में ही खुला था मोस गार्डन, मोस गार्डन देश का पहला मोस गार्डन, ये भी नैनीताल में खुला था। डीआरडीओ और इंडियन नेवी ने मिलकर अभी-अभी एक ट्रायल किया है जो कि एक स्वदेशी बिल्ट एयर कैपेबल कंटेनर है, एयर, एयर ड्रॉपेबल कंटेनर है। इसको डीआरडीओ और इंडियन नेवी ने मिलकर अभी टेस्ट किया है और ये स्वदेशी है पूरी तरीके से। तो उसका क्या नाम है? इसका नाम है सहायक एनजी, सहायक एनजी। और एक विस्टाडोम टूरिस्ट कोच बना है जो कि काफ़ी सुंदर है, तो उसको इंडियन Railway ने बनाया है। तो क्वेश्चन ये है कि ये कौन सी कोच फैक्ट्री ने बनाया है? तो इसको बनाया है इंटीग्रल कोच फैक्ट्री चेन्नई ने, इंटीग्रल कोच फैक्ट्री चेन्नई ने। और आपको याद होगा वंदे भारत जो ट्रेन थी इसको ही, इसको भी बनाया था इंटीग्रल कोच फैक्ट्री चेन्नई ने। Indian and French Rafale fighter jets will carry out war games Sky Rose. Sky Rose Indian और फ्रेंच रफाल जो होंगे वो स्काई रोज एक्सरसाइज करेंगे january 2021 में। तो ये कहाँ पे करेंगे? ये करेंगे जोधपुर में। इसमें बेसिकली क्या होगा कि जो रफाल फाइटर जेट हैं जो हमने खरीदे हैं फ्रांस ने, जिसको बनाया डसोल्ट, डसोल्ट कंपनी ने जो कि फ्रांस की है, तो उसके जो पायलट होंगे वो इंडियन एयरफोर्स के पायलट को ट्रेनिंग देंगे। तो उसको, उस एक्सरसाइज को हमने नाम दिया स्काई रोज, और ये होगा जोधपुर में, ये होगा जोधपुर में। और आपको पता होना चाहिए कि फ्रांस के साथ हम तीन एक्सरसाइज करते हैं। एक एक्सरसाइज करते हैं शक्ति, जो इंडियन आर्मी करती है, और एक करते हैं वरुण जिसको करती है हमारी नेवी, और गरुड़ जिसको करते हैं एयरफोर्स के साथ मिलके, एयरफोर्स के साथ मिलके। अभी हाल ही में एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री यानी विदेश मंत्रालय ने एक पोर्टल लॉन्च किया है जो प्रवासी भारतीय हैं उनको कनेक्ट करने के लिए। आपको पता होना चाहिए कि लगभग तीन करोड़ प्रवासी भारतीय यानी भारतीय विदेशों में रहते हैं, तो उनको कनेक्ट करने के लिए विदेश मंत्रालय ने कौन सा पोर्टल लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया है ग्लोबल प्रवासी रिश्ता, ग्लोबल प्रवासी रिश्ता। और जो एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री यानी जो विदेश मंत्री हमारे वो हैं एस जयशंकर, एस जयशंकर, एस जयशंकर हमारे विदेश मंत्री हैं। और इन्होंने अभी एक बुक लिखी थी, इन्होंने एक अभी बुक लिखी थी the Indian way, the Indian way. और जो प्रवासी भारतीय दिवस है वो हम 9 जनवरी को मनाते हैं, आपको मैंने बता दिया क्यों मनाते हैं, क्योंकि महात्मा गांधी जी साउथ अफ्रीका से 9 जनवरी को इंडिया में आए थे। अगला क्वेश्चन है, cabinet committee on economic affairs chaired by prime minister Narendra Modi approved construction of industrial corridor nodes. Industrial corridors कहाँ पे बनेंगे? और कैबिनेट कमेटी ने इसको अप्रूव किया है, जिसके हेड होते हैं हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी। तो ये कहाँ पे बनेगा? तो ये बनेगा आंध्रा और कर्नाटका में। आंध्रा और कर्नाटका में बनेगा एक इंडस्ट्रियल कॉरिडोर नोड। और आंध्रा में ये जोड़ेगा, आंध्रा में ये जोड़ेगा कृष्णापट्टनम, कृष्णापट्टनम से बनेगा टुमाकारो, टुमाकारो जो कि है कर्नाटका में। तो ये इन दो शहरों को जोड़ेगा और इसमें बनेगा इंडस्ट्रियल कॉरिडोर नोड्स। और आपको याद होना चाहिए या पता होना चाहिए कि ग्रेटर नोएडा में ही बनना है मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक हब और मल्टी मॉडल ट्रांसपोर्ट हब, ये बनना है कहाँ पे? ग्रेटर नोएडा में। Union Cabinet has approved an MOU between India and which country on cooperation in peaceful uses of outer space. यानी जो आउटर स्पेस है उसके पीसफुल यूज के लिए यूनियन कैबिनेट ने किसके साथ एमओयू साइन किया है? तो ये किया है भूटान के साथ। किसके साथ? भूटान के साथ। भूटान की जो कैपिटल है वो है थिम्पू। भूटान की जो कैपिटल है वो है थिम्पू। और इसकी जो करेंसी है वो है नगुल ट्रम्प, नगुल ट्रम्प। और इसके जो पीएम है वो है Lotay Tshering, Lotay Tshering. Union Cabinet has approved the export of which indigenously developed and manufactured missile, यानी स्वदेशी मिसाइल है वो कौन सी मिसाइल है जिसको एक्सपोर्ट करने का अप्रूवल दे दिया है यूनियन कैबिनेट ने। तो ये जो मिसाइल है इसको हम एक्सपोर्ट करेंगे, ये है आकाश मिसाइल, आकाश मिसाइल। और ये सरफेस टू एयर मिसाइल है और शॉर्ट रेंज की मिसाइल है जिसका रेंज है 25 किलोमीटर, यानी सतह से आसमान तक ये मार कर सकती है। और जो हमारा एक्सपोर्ट का लक्ष्य है वो है फाइव बिलियन, फाइव बिलियन का एक्सपोर्ट का लक्ष्य है और इसको हम एक्सपोर्ट करना शुरू करेंगे। Municipal corporation has signed an MOU with UNDP, United Nation Development Programme, India to co-create India's first social impact bond. India का पहला social impact bond municipal corporation कौन सा है जो इसको लॉन्च करेगा? तो ये करेगा पिंपरी छिंदवाड़ म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन जो कि है महाराष्ट्र में, जो कि है महाराष्ट्र में। और जो म्यूनिसिपल बॉन्ड है, उसको लॉन्च किया अभी हाल ही में लखनऊ ने, यानी लखनऊ म्युनिसिपल कॉरपोरेशन ने लॉन्च किया म्युनिसिपल बॉन्ड। और ये ऐसा करने वाला नाइन्थ म्युनिसिपल कॉरपोरेशन है। और जो सबसे पहले लॉन्च किया था म्युनिसिपल बॉन्ड वो था बैंगलोर, वो था बेंगलुरु। और बॉन्ड, म्युनिसिपल बॉन्ड के लिए ही या बॉन्ड के विकास के लिए ही एक कमेटी गठित की गई थी सेबी के द्वारा, security exchange board of India, जिसका हेडक्वार्टर मुंबई में है, इसके द्वारा। तो उसके जो अध्यक्ष थे वो थे सुजीत प्रसाद, सुजीत प्रसाद कमेटी, ये भी आपको याद रखना। बिजनेसेस विथ मोस्टली टर्नओवर, यानी जिनका टर्नओवर काफ़ी ज़्यादा है तो उनको कम से कम एक परसेंट का टैक्स, एक परसेंट का टैक्स कैश में देना पड़ेगा, यानी जीएसटी जो है वो कैश में देना पड़ेगा। तो जिनका टर्नओवर कितने लाख तक का है उनको एक परसेंट का जीएसटी देना पड़ेगा कैश में, तो ये है पचास लाख। यानी आपका बिजनेस का टर्नओवर अगर पचास लाख है तो आपको एक परसेंट जीएसटी कैश में देना पड़ेगा। और ऐसा कर, ऐसा किसने कहा? ये कहा है अप्रत्यक्ष कर विभाग ने, अप्रत्यक्ष कर विभाग ने, जिसके जो मिनिस्टर हैं या जो चेयरमैन हैं वो हैं अजीत कुमार, अजीत कुमार, अजीत कुमार। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो आप इसको लाइक कीजिए, और अगर अच्छा नहीं लगता है तो आप इसको डिसलाइक कीजिए, और इसको शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। इससे हमें मोटिवेशन मिलता है, हमें पैसे नहीं मिलते हैं अगर आप लाइक या सब्सक्राइब करते हैं। इससे हमें पता चलता है कि वीडियो अच्छा लग रहा है आपको या नहीं। तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अभी हाल ही में हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने एम्स का उद्घाटन किया है, यानी फाउंडेशन स्टोन रखा है AIIMS, all India medical, all India institute of medical sciences का गुजरात में। तो ये कहाँ एम्स बन रहा है नया गुजरात में? तो ये बन रहा है राजकोट में, राजकोट में। और कुछ दिन पहले ही प्रधानमंत्री ने ही उद्घाटन किया था दरभंगा में। दरभंगा में भी एक, एक एम्स बन रहा है जो कि है बिहार में, तो इसको भी आपको याद रखना है। इंडियन ऑयल ने अभी हाल ही में देश का पहला first remote monitoring system oil refinery turbines के लिए ये कहाँ पे विकसित किया है, ये कहाँ पे लगाया है? तो ये लगाया हैदराबाद में, ये लगाया गया है हैदराबाद जो कि है तेलंगाना में। और जो रिफाइनरी की बात हो रही है तो मथुरा में एक रिफाइनरी, मथुरा रिफाइनरी, और पानीपत में भी है रिफाइनरी जो कि हरियाणा में है। और जो IOC, IOC Indian oil corporation के जो चेयरमैन हैं, इनका नाम आपको याद होना चाहिए, ये हैं श्रीकांत माधव वैद्य, श्रीकांत माधव वैद्य। और Tihan, which is the country's first test bed for autonomous navigation system, ये कहाँ पे लगा हुआ है? ये कहाँ पे, तिहान कहाँ पे लगाया गया है? ये अगेन लगाया गया है आईआईटी हैदराबाद में, आईआईटी हैदराबाद में। और डीआरडीओ ने, डीआरडीओ ने हैदराबाद में ही लगाया है देश का पहला advance hypersonic wind testing terminal, wind testing terminal ये भी लगा है हैदराबाद में। लगाया किसने? डीआरडीओ ने। और तिहान भी लगा है आईआईटी हैदराबाद में। और अभी कौन सा स्टेट है जिसने इंट्रोड्यूस किया है एक जिला एक शिल्प, एक जिला एक शिल्प को इंट्रोड्यूस करने वाला कौन सा राज्य है? तो ये है मध्य प्रदेश, ये है मध्य प्रदेश। सीएम है शिवराज सिंह चौहान, गवर्नर है आनंदीबेन पटेल जो कि उत्तर प्रदेश की भी गवर्नर हैं। और उत्तर प्रदेश में एक अभी हाल ही में एक कार्यक्रम लॉन्च हुआ था जिसका नाम था एक जिला एक उत्पाद, एक जिला एक उत्पाद। तो इससे आपको कंफ्यूज नहीं होना है। एक जिला एक उत्पाद है उत्तर प्रदेश का और एक जिला एक शिल्प ये है मध्य प्रदेश का। Thombal multipurpose project, Thombal dam, ये कहाँ पे इनॉग्रेट किया गया है? थोम्बल मल्टीपर्पस प्रोजेक्ट ये कहाँ पे इनॉग्रेट किया गया है? तो ये किया गया है इम्फाल में, इम्फाल जो कि है मणिपुर की कैपिटल। और इम्फाल में ही होता है cherry blossom festival, cherry blossom festival. जो सीएम हैं वो हैं वीरेंद्र सिंह। और जो बेस्ट पुलिस स्टेशन है, बेस्ट पुलिस स्टेशन वो भी है मणिपुर में और उसका नाम है नोंग पेक सेक मई, नोंग पेक सेक मई। Raghavendra Singh Chauhan has been appointed as a Chief Justice of which court, which High Court? High Court के चीफ जस्टिस जो कि राघवेंद्र सिंह बने हैं, ये कहाँ के हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस बने हैं? तो ये बने हैं उत्तराखंड के, उत्तराखंड के। और ये कुछ चीफ जस्टिस के नाम हैं, इसका स्क्रीनशॉट लेके आप इसको याद रख सकते हैं। उत्तराखंड के बने हैं राघवेंद्र सिंह चौहान, सिक्किम के बने हैं जितेंद्र कुमार महेश्वरी और मध्य प्रदेश के बने हैं मोहम्मद रफ़ीक। अनूप कुमार गोस्वामी बने हैं आंध्र प्रदेश की चीफ जस्टिस, आंध्र प्रदेश की चीफ जस्टिस। और अभी अभी तेलंगाना की बनी है हिमा कोहली, हिमा कोहली बनी है तेलंगाना की चीफ जस्टिस। और इंडिया के जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया यानी सीजीआई वो हैं Sharad Arvind Bobde, S A Bobde, Sharad Arvind Bobde. Who has been appointed as the new chairman and CEO of Railway Board. तो रेलवे बोर्ड के नए चेयरमैन कौन बने हैं और सीईओ भी बने हैं? तो ये बने हैं सुनीत शर्मा, सुनीत शर्मा।
इंडिया और एडीबी, एशियन डेवलपमेंट Bank, जिसका हेडक्वार्टर मनीला फिलीपींस में है, उन्होंने साइन किया है 231 मिलियन डॉलर का लोन इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन को बढ़ावा देने के लिए या इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन को अच्छा करने के लिए। तो ये किस स्टेट ने लोन एग्रीमेंट किया, किस स्टेट में, किस स्टेट के लिए ये लोन एग्रीमेंट किया गया है? तो ये किया गया है असम के लिए। असम के लिए असम में एक है lower Kopili, lower Kopili hydro electric project है, उसके लिए लोन साइन किया गया है। और ये जो हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है ये बनेगा कोपली रिवर पे, कोपली रिवर पे बनेगा असम में। इसके लिए हमने लोन साइन किया है 231 मिलियन डॉलर का एडीबी से। और एडीबी से ही अभी हमने साइन किया है 10 मिलियन डॉलर का लोन, 10 मिलियन डॉलर का लोन हॉर्टिकल्चर प्रोडक्शन को बढ़ावा देने के लिए। कौन से स्टेट के लिए लिया है हमने लोन? तो ये लिया है हिमाचल प्रदेश के लिए, हिमाचल प्रदेश के लिए। अगेन ये भी हमने लिया है एडीबी से। सोमा मंडल अभी अभी चेयरमैन बनी है किसकी, कौन से एजेंसी की या कौन सी कंपनी की जो पब्लिक सेक्टर कंपनी है? तो ये बनी है सेल की, स्टील अथॉरिटी इंडिया लिमिटेड की चेयरमैन बनी है सोमा मंडल। और इनकी नाम की घोषणा हो गई थी सितंबर 2020 में ही, लेकिन ये अभी हाल ही में नियुक्त की गई हैं, यानी अभी बनी है। और ये पहली महिला चेयरमैन है सेल की, सोमा मंडल। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आपको याद रखना है। एक ईस्टर्न इंडिया में, ईस्टर्न इंडिया को हम स्टील हब बनाना चाहते हैं, जिसके लिए हमने शुरू किया था एक मिशन पूर्वोदय, मिशन पूर्वोदय। और ये स्टील हब जो हम बनाएंगे किसके सहायता से हम बनाएंगे? जापान की सहायता से, जापान की सहायता से हम बनाएंगे। तो मिशन पूर्वोदय में जो पार्टनर कंट्री था वो था जापान। और अभी किसान फसल राहत योजना किस स्टेट ने लॉन्च किया? इसमें क्या होगा कि अगर किसानों की फसल किसी तरह से बर्बाद हो जाती है तो गवर्नमेंट उनको कंपनसेट करेगी या कुछ पैसे देगी। तो ये कौन सी राज्य ने ये स्कीम लॉन्च किया है? तो इसको किया है झारखंड की गवर्नमेंट ने, झारखंड की गवर्नमेंट ने। और इंटरेस्ट रेट आपको याद होने चाहिए। तो जो इंटरेस्ट रेट हैं उनमें कोई चेंजेस नहीं किया गया है। जो पीपीएफ है यानी पब्लिक प्रोविडेंट फंड, उसका जो है इंटरेस्ट रेट वो है 7.1%। नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट इसका है 6.8। और इंटरेस्ट रेट जो 5 इयर्स का होता है सीनियर सिटीजन के लिए जो सेविंग स्कीम होती है उसका इंटरेस्ट रेट है साढ़े सेवन पॉइंट फोर परसेंट यानी सात दशमलव चार परसेंट। और जो सुकन्या समृद्धि योजना है उसका इंटरेस्ट रेट है 7.6%। किसान विकास पत्र 6.9% और सेविंग डिपॉजिट पे जो इंटरेस्ट रेट है वो है 4%। तो ये आपको याद रखना है।
मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने अभी एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है दस Lynx U two fire control system को बिल्ड करने के लिए। तो ये किसके साथ ये साइन किया है कॉन्ट्रैक्ट मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने? तो ये किया है भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के साथ, Bharat electronics limited. First ever specialised ginger processing plant, यानी अदरक को, जो अदरक का प्रसंस्करण होगा यानी प्रोसेसिंग होगा, वो नॉर्थ ईस्ट में जो पहला जिंजर प्लांट या प्रोसेसिंग प्लांट लगेगा, तो ये कहाँ पे लगेगा? तो ये लगेगा मेघालय में। कहाँ पे? मेघालय में। और इसके जो सीएम है वो है कोनार्ड संगमा। तो ये मेघालय में लगेगा जिंजर प्रोसेसिंग प्लांट। कौन सा स्टेट है जिसने अभी एक एप्लीकेशन लॉन्च किया है डिजी नेस्ट, डिजी नेस्ट, और ये प्रोवाइड करेगा digital access to the state of government directory, यानी स्टेट में जितने भी गवर्नमेंट डायरेक्टरीज हैं, यानी जो नंबर्स हैं या कॉन्टैक्ट डिटेल्स हैं, तो वो ये शेयर करेगा कौन? तो उसके लिए बनाया है एक ऐप डिजी नेस्ट, डिजी नेस्ट। तो इसको किसने लॉन्च किया है? इसको लॉन्च किया है पंजाब की गवर्नमेंट ने, पंजाब की गवर्नमेंट ने। अडॉप्ट हेरिटेज, अपनी धरोहर अपनी पहचान। इसको, इस स्कीम में क्या होगा कि आप किसी एक धरोहर को अडॉप्ट कर सकते हैं या गोद ले सकते हैं। तो इसका नाम रखा है अपनी धरोहर अपनी पहचान, और इसको लॉन्च किया है मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने, यानी पर्यटन विभाग ने, किस मिनि-, और मिनिस्ट्री के साथ मिलके। तो इसमें जो दूसरा मिनिस्ट्री है वो है मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर, यानी मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर और मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने लॉन्च किया है अपनी धरोहर अपनी पहचान स्कीम, जिसमें हम किसी एक धरोहर को गोद ले सकते हैं। तो इन दोनों जो मिनिस्ट्रीज हैं, इसके जो मिनिस्टर हैं वो हैं प्रहलाद सिंह पटेल, प्रहलाद सिंह पटेल, जिसकी, जिनकी कॉन्स्टिट्यूंसी है Damoh, Damoh. Which state has signed a contract to set up country's first ethanol plant under PPP model, यानी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल पे देश का पहला एथेनॉल प्लांट बनेगा। तो ये कहाँ पे बनेगा और जो कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है ये कौन से स्टेट ने किया है? तो ये किया है छत्तीसगढ़ की गवर्नमेंट ने, छत्तीसगढ़ की गवर्नमेंट ने। और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने अभी हाल ही में फाउंडेशन स्टोन रखा नेशनल इन्वायरमेंटल स्टैंडर्ड्स लेबोरेटरी का। तो ये कहाँ पे रखा, यानी ये कहाँ पे बनेगा? तो ये बनेगा न्यू दिल्ली में, न्यू दिल्ली में। और अभी हाल ही में जो दो वैक्सीन है कोरोना वायरस के लिए, कोरोना वायरस के लिए जो दो वैक्सीन इंडिया में लग रही हैं, तो वो कौन सी दो वैक्सीन है जिसको drug controller general of India यानी D G D C G I ने अप्रूव कर दिया है इमरजेंसी यूज़ के लिए, इमरजेंसी यूज़ के लिए ही अप्रूव किया है। तो ये दो वैक्सीन जो हैं वो हैं कोविशील्ड, कोविशील्ड जिसको बनाया है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया यानी जो पुणे में है, और ये ऑक्सफोर्ड की वैक्सीन है जिसको बनाया है या मैन्युफैक्चर करा सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया, और कोवैक्सीन को बनाया है भारत बायोटेक ने, भारत बायोटेक ने। और इंडिया ही अभी सबसे तेज़ी से दस लाख, दस लाख लोगों को वैक्सीन लगाने वाला दुनिया का पहला देश बना था। और दुनिया में सबसे बड़ा टीकाकरण अभियान या वैक्सीनेशन जो चल रहा है अभियान, वो चल रहा है इंडिया में सोलह जनवरी से, ये भी आपको याद रखना। आईडीबीआई Bank ने अभी कुछ हिस्सा अपना कुछ परसेंट बेच दिया है IDBI federal life insurance company का। किसको बेचा है? एजियास इंश्योरेंस इंटरनेशनल एनवी को। तो कितना परसेंट हिस्सा आईडीबीआई ने बेचा है? तो ये बेचा है तेईस परसेंट हिस्सा, तेईस परसेंट हिस्सा बेच दिया है एजियास इंश्योरेंस इंटरनेशनल को। तो इनका जो परसेंटेज हो गया, जो शेयर हो गया, अब हो गया है forty nine percent, forty nine percent Ageas का शेयर हो गया है IDBI federal life insurance company में। कौन सी गवर्नमेंट ने अभी ये डिसाइड किया है कि ढाई लाख, ढाई लाख का वो कैश रिवॉर्ड देंगी या अवार्ड देंगे अगर कोई भी आदमी पर्सन विथ डिसेबिलिटी के साथ में शादी करता है, यानी मैरिज करता है पर्सन विथ डिसेबिलिटी के साथ में, तो उसको ढाई लाख रुपए दिया जाएगा। तो ये किसने कहा है? ये कहा है उड़ीसा की गवर्नमेंट ने। उड़ीसा की गवर्नमेंट देगी ढाई लाख रुपए अगर कोई जो पर्सन विद डिसेबिलिटी है उनके साथ शादी करता है तो। फ्लाइंग बिग, फ्लाइंग बिग ये एक नई एयरलाइन कंपनी है और ये इंडिया में रन करेगी। और इसका आंसर तो मैंने बता ही दिया आपको कि ये इंडिया में रन करेगी। जो क्वेश्चन हमारा था ये कहाँ पे रन करेगी नई एयरलाइन जो है फ्लाई बिग, तो ये करेगी इंडिया में रन, यानी नई इंडियन एयरलाइन जो है वो है फ्लाई बिग, फ्लाई बिग। और इसको शुरू किया है संजय मंडल ने। और कौन सी स्पेस एजेंसी है जब जिसने अभी अभी हाल ही में अप्रूव किया है टू हेली फिजिक्स मिशन, Heli physics heliophysics mission sun को एक्सप्लोर करने के लिए, जो सन और अर्थ का जो ऑरा है उसको एक्सप्लोर करने के लिए कौन सी एजेंसी ने दो मिशन को अप्रूव किया है? तो ये किया है नासा ने, नासा ने। और वो दो मिशन कौन से हैं? ये हैं ई यू वी एस टी और दूसरा मिशन है E Z I E, E Z I E, और नासा ने इसको अप्रूव किया है। लैंग्वेज को प्रमोट करने के लिए तमिलनाडु की जो लैंग्वेज है यानी तमिल लैंग्वेज, उसके लैंग्वेज और कल्चर को प्रमोट करने के लिए या प्रिजर्व करने के लिए एक तमिल एकेडमी बनाई गई है। तो ये कहाँ पे बनाई गई है? ये बनाई गई है दिल्ली में, ये बनाई गई है दिल्ली में। और जो दिल्ली के सीएम है वो हैं अरविंद केजरीवाल, डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं वो हैं मनीष सिसोदिया। और अभी कौन सी डिफेंस कंपनी है जिसने इंडियन नेवी को eight landing craft utility ship deliver किए हैं? Eight landing craft utility ships deliver किए हैं। तो ये किए हैं Garden Reach Ship Builders and Engineers ने, गार्डन रीच शिप बिल्डर्स और इंजीनियर्स ने, जिसका हेडक्वार्टर है कोलकाता में, जिसका हेडक्वार्टर है कोलकाता में। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने अभी हाल ही में नेचुरल गैस पाइपलाइन को इनॉग्रेट किया जो कनेक्ट करेगा केरला के कोच्चि शहर को कर्नाटका के किस शहर से। यानी एक नेचुरल गैस पाइपलाइन बनी है जिसको नरेंद्र मोदी जी ने इनॉग्रेट किया है, वो केरला के कोच्चि शहर को कर्नाटका के किस शहर से कनेक्ट करेगा? तो ये कनेक्ट करेगा मैंगलुरु से, यानी कोच्चि से मैंगलुरु तक बनेगा नेचुरल गैस पाइपलाइन और इसको इनॉग्रेट किया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। और ये 450 किलोमीटर लंबा पाइपलाइन होगा जिसको बनाया है गेल ने, गैस अथॉरिटी इंडिया लिमिटेड, जिसके चेयरमैन हैं मनोज जैन, मनोज जैन, मनोज जैन। और मैंगलुरु क्यों और न्यूज़ में था? क्योंकि first coast guard academy, first coast guard academy बना था इंडिया का पहला, कहाँ पे? मैंगलुरु में। तो ये भी आपको याद रखना। Food safety and standard authority यानी फसाई ने अभी ट्रांस फैट को जो ऑयल में पाया जाता है उसको कितने परसेंट तक करने को कहा है 2021 तक, यानी इसको कम करने के लिए कहा है। तो ये कितना परसेंट ट्रांस फैट होना चाहिए? तो ये इन्होंने कहा है 2021 में जो होगा वो होगा कितने परसेंट का? तो ये कहा है कि 2021 तक 3% ट्रांस फैटी एसिड आप यूज़ कर सकते हैं ऑयल में 3%, और 2022 तक इसको कम करके करना है 2%।
दो परसेंट। और डब्ल्यू एच ओ ने कहा है कि हमें ट्रांस जो फैट हैं उनको कम्प्लीटली ख़त्म कर देना चाहिए। कब तक? 2023 तक। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन इन्होंने कहा 2023 तक ट्रांस फैट का यूज़ हमें बिल्कुल से ख़त्म कर देना चाहिए 2023 तक। इंडिया और कौन से Bank ने अभी 100 मिलियन का लोन एग्रीमेंट साइन किया है पावर डिस्ट्रीब्यूशन को अपग्रेड करने के लिए, और कौन से शहर ने ये, कौन से शहर में ये पावर डिस्ट्रीब्यूशन अपग्रेड होगा जिसके लिए हमने लोन लिया है 100 मिलियन डॉलर का, 100 मिलियन डॉलर का। तो किसके लिए लिया है हमने? ये लिया है हमने बेंगलुरु के लिए, बेंगलुरु के लिए। और किससे लिया है हमने? ये लिया है हमने एडीबी से, एशियन डेवलपमेंट Bank ने हमें लोन दिया है 100 मिलियन डॉलर का पावर डिस्ट्रीब्यूशन को अपग्रेड या सुदृढ़ बनाने के लिए बेंगलोर में। और लोन किसने दिया है? ये दिया है एडीबी ने, एडीबी ने। और एडीबी में जो इंडिया के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं वो कौन है? वो हैं समीर खरे, समीर खरे, समीर खरे। तो ये भी आपको याद रखना है। और who was sworn in as the new chief justice of common court of the union territory of Jammu and Kashmir, Jammu and Kashmir and Ladakh, यानी जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख के जो चीफ जस्टिस बने हैं वो कौन बने हैं अभी हाल ही में? तो ये बन गए हैं पंकज मित्तल, पंकज मित्तल। और इससे पहले जो यहाँ की चीफ जस्टिस थी वो थी गीता मित्तल, गीता मित्तल। अभी अभी कौन प्रेसिडेंट इलेक्ट हुआ है ऑल इंडिया चेस फेडरेशन का? ऑल इंडिया चेस फेडरेशन का कौन प्रेसिडेंट नियुक्त हुआ है या इलेक्ट हुआ है? तो ये बन गए हैं संजय कपूर, संजय कपूर। और जो वर्ल्ड चेस चैंपियन है वो कौन है? Magnus Carlsen, Magnus Carlsen. Indian Oil Corporation ने अभी लॉन्च किया है एक इनिशिएटिव जो कि एड्रेस करेगा लोकल कम्युनिटीज़ नियर जो प्रॉब्लम्स हैं, यानी बेसिकली जो इंडियन ऑयल है उसने अभी एक इनिशिएटिव लॉन्च किया है कि जो फ्यूल स्टेशंस के आसपास जो लोग रहते हैं उनकी जो प्रॉब्लम्स है उनको ये रिजॉल्व करेगा या एड्रेस करेगा। तो उसके लिए कौन सा इनिशिएटिव लॉन्च किया है इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन ने? तो इस इनिशिएटिव का नाम है प्रयास, प्रयास। और कौन सा स्टेट है जो अपना फोर्थ ग्लोबल आयुर्वेदा फेस्टिवल आयोजित करेगा? फोर्थ ग्लोबल आयुर्वेदा फेस्टिवल कौन आयोजित करेगा? तो ये करेगा केरला, आयुर्वेदा फेस्टिवल कौन आयोजित करेगा? और ये चौथा ग्लोबल आयुर्वेदा फेस्टिवल है और ये है केरला। और अभी अभी कुछ आयुर्वेद कॉलेज बने हैं, कुछ क्या दो आयुर्वेद कॉलेज बने हैं, एक बना है जामनगर में और एक बना है जयपुर में। और जो आयुर्वेदा है ये आता है आयुष मिनिस्ट्री के अंदर, जिसके मिनिस्टर हैं श्रीपद यसो नायक, श्रीपद यसो नायक, जिस जिनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है north Goa, north Goa. Second edition होगा खेलो इंडिया विंटर गेम्स का। Second edition Khelo India winter games का होगा 11 फरवरी से। तो ये कहाँ पे होगा? तो ये होगा गुलमर्ग में, जो कि है जम्मू एंड कश्मीर में, गुलमर्ग में। और ये विंटर गेम्स है। और खेलो इंडिया समर गेम्स या खेलो इंडिया गेम्स ये होगा कहाँ पे? हरियाणा में। हरियाणा में कहाँ पे होगा? पंचकुला में। पंचकुला हरियाणा में Khelo India youth games, Khelo India youth games होगा पंचकुला हरियाणा में। TRIFED has signed an agreement with Akhil Bharatiya Vanvasi Kalyan Kendra to set up tri food parks in five district, यानी ट्राई फूड पार्क पांच डिस्ट्रिक्ट्स में। तो ये कहाँ पे बनेगा? तो ये बनेगा मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में ट्राई फूड पार्क बनेंगे पांच डिस्ट्रिक्ट्स में मध्य प्रदेश के। अभी हाल ही में किसान कल्याण मिशन, किसान कल्याण मिशन फार्मर्स की इनकम को दोगुना करने के लिए किसान कल्याण मिशन किसने लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया है उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट ने, उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट ने। अगला क्वेश्चन है, कौन से स्टेट ने लॉन्च पैड स्कीम यूथ को सेल्फ रिलायंट या स्वावलंबी बनाने के लिए लॉन्च पैड स्कीम लॉन्च किया है? बेसिकली इस स्कीम में होगा कि छः लाख तक का, छः लाख तक की लागत का कोई भी शॉप स्टूडेंट खोल सकते हैं और उसको खोलने में गवर्नमेंट उनकी मदद करेगी लॉन्च पैड स्कीम के तहत। तो ये कौन सी गवर्नमेंट ने कहा है? ये कहा है मध्य प्रदेश की गवर्नमेंट ने। और इसमें जो एज क्राइटेरिया है वो 18 साल से ऊपर है, यानी 18 साल से ऊपर अगर कोई भी स्टूडेंट है तो वो लॉन्च पैड स्कीम, स्कीम की मदद ले सकता है या इसके लिए एलिजिबल है। Who has become the first head, अभी अभी हाल ही में human rights cell Indian army में बनाया गया है, तो इसके पहले जो अध्यक्ष हैं या हेड हैं ये कौन बने हैं? तो ये बने हैं major general Gautam Chauhan, major general Gautam Chauhan. अभी अभी दुनिया का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर एनर्जी प्रोजेक्ट जो कि 600 मेगावाट का है, तो वो कौन से डैम, डैम पे बनाया गया है मध्य प्रदेश में? फ्लोटिंग सोलर एनर्जी डैम कौन से डैम पे बनाया गया है मध्य प्रदेश में? तो ये बनाया गया है ओमकारेश्वर डैम पे, ओमकारेश्वर डैम पे बनाया गया है जो कि है मध्य प्रदेश में, और ये है खांडवा डिस्ट्रिक्ट में, खांडवा डिस्ट्रिक्ट में। और ये जो डैम है ये है नर्मदा नदी पे, नर्मदा नदी पे। अभी अभी जो हाई लेवल ग्रुप बना है South Asia group for energy, तो इसके हेड कौन है? South Asia group for energy यानी सेक, तो इसके जो हेड हैं वो बने हैं राम विनय शाही, राम विनय शाही। अभी अभी कौन से स्टेट ने लॉन्च किया है M pension app? M pension app, तो इसको लॉन्च किया है मणिपुर ने, मणिपुर ने। अभी अभी कौन से Bank ने 150 मिलियन डॉलर का लोन, किस Bank से हमने साइन किया है 150 मिलियन डॉलर का loan inland water transport infrastructure को इम्प्रूव करने के लिए, यानी जो जल में ट्रांसपोर्ट होता है यानी नदियों में, तो उसको इम्प्रूव करने के लिए एक सौ पच-, एक सौ पाँच मिलियन डॉलर का लोन साइन किया है कोलकाता में इनलैंड वाटर ट्रांसपोर्ट को इम्प्रूव करने के लिए, जो कि वेस्ट बंगाल में है। तो किस Bank से हमने ये लोन साइन किया है? तो ये किया है हमने वर्ल्ड Bank से। किससे किया है? वर्ल्ड Bank से। और कोलकाता में ही खुला था देश का पहला ट्रैम लाइब्रेरी, बोट लाइब्रेरी और टायर पार्क और अंडर वाटर मेट्रो, ये सारे कोलकाता में ही खुले हैं। India has sign two loan agreement, दो लोन एग्रीमेंट हमने साइन किया है। पहला किया 646 मिलियन डॉलर का न्यू डेवलपमेंट Bank से, न्यू डेवलपमेंट Bank से। और जो स्टेट के हाईवे हैं और डिस्ट्रिक्ट के रोड हैं तो उनको इम्प्रूव करने के लिए या उनको और अच्छा बेहतर करने के लिए हमने दो लोन साइन किए हैं 646 मिलियन डॉलर के न्यू डेवलपमेंट Bank के लिए। तो ये जो रोड, अ, इम्प्रूव होंगे या जी इसको हम बनाएंगे तो वो कौन से स्टेट में बनाएंगे, यानी ये जो लोन हमने लिया है तो वो कौन से स्टेट के लिए लिया है, तो ये लिया हमने आंध्र प्रदेश के लिए, आंध्र प्रदेश के लिए। कौन सी मिनिस्ट्री है जिसने अभी freight business development portal launch किया है? कौन सी मिनिस्ट्री ने freight business development portal launch किया है? तो इसको लॉन्च किया है मिनिस्ट्री ऑफ Railway ने, मिनिस्ट्री ऑफ Railway ने। अभी अभी जो कौन सा चेयर, वो जो I F F I है, I F F I international film festival of India, तो इसका जो ये कार्यक्रम आयोजित किया जाता है ये गोवा में किया जाता है और इसको हमने शुरू किया है 1952 से। तो इसकी जो ज्यूरी थी तो उसके चेयरमैन कौन थे? उसके चेयरमैन थे पाब्लो सेजार, पाब्लो सेजार, जो कि हैं अर्जेंटीना से। ये भी आपको याद रखना है, जो कि हैं अर्जेंटीना से।
महर्षि आयुर्वेदा ने अपॉइंट किया है अभी अभी ब्रांड एम्बेसडर महर्षि अमृत क्लास जो प्रोडक्ट है उसके लिए महर्षि आयुर्वेदा ने एक ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया है महर्षि अमृत क्लास के लिए। तो ये ब्रांड एम्बेसडर किसको बनाया गया है? तो ये बनाया गया है मिलिंद सोमन को, मिलिंद सोमन को। इंडिया का first urban cooperative bank UCB, urban cooperative bank बन गया है जो स्मॉल फाइनेंस Bank को भी ऑपरेट करेगा। यानी पहला इंडिया का अर्बन कोऑपरेटिव Bank है जो स्मॉल फाइनेंस Bank ऑपरेट करेगा। तो ये कौन सा Bank बन गया है? तो ये है Shivalik mercantile cooperative bank, Shivalik mercantile cooperative bank. Khelo India ice hockey tournament अभी अभी शुरू हो गया है। तो ये कहाँ पे शुरू हुआ है? Khelo India ice hockey tournament, तो ये बना है कारगिल में, कारगिल में जो कि है जम्मू एंड कश्मीर में। और जम्मू एंड कश्मीर में ही अभी पहला इग्लू कैफे बना है, इग्लू कैफे जो 2730 मीटर की हाइट पे है, इग्लू कैफे। अभी हाल ही में कृषि संजीवनी वंश को लॉन्च किसने किया है? तो ये किया है कर्नाटका की गवर्नमेंट ने। और कर्नाटका ने ही एक पोर्टल लॉन्च किया था जिसका नाम था fruits portal, fruits portal, fruits portal. और यूनियन गवर्नमेंट ने यानी भारत की केंद्र सरकार ने एक कमेटी बनाया है जो, जो लद्दाख है उनके लैंग्वेज, कल्चर और लैंड को प्रोटेक्ट करेगा यानी प्रिजर्व करेगा। तो इस कमेटी के जो हेड होंगे वो कौन होंगे? तो ये होंगे जी किसान रेड्डी, यानी ये कमेटी कहलाएगी जी किसान रेड्डी कमेटी। और एक है जी सतीश रेड्डी जो डीआरडीओ के चेयरमैन हैं। तो इससे आपको कंफ्यूज नहीं होना है। जी किसान रेड्डी हैं प्रोटेक्टिंग द लैंग्वेज, कल्चर और लैंड ऑफ लद्दाख कमेटी के हेड, और जी सतीश रेड्डी हैं डीआरडीओ के चेयरमैन। रिजर्व Bank ने अभी अभी सेटअप किया है college of supervisors, college of supervisor. तो इसके जो हेड होंगे वो कौन बनेंगे? तो ये बनेंगे N S Viswanathan, N S Viswanathan जो आरबीआई के पूर्व डिप्टी गवर्नर हैं, पूर्व डिप्टी गवर्नर हैं एन एस विश्वनाथन। और आरबीआई ने ही अभी अभी हाल ही में एक ऑटोमेटेड नोट प्रोसेसिंग सेंटर स्थापित किया है जयपुर में। ऑटोमेटेड नोट प्रोसेसिंग सेंटर ये किया है जयपुर में स्टार्ट, किसने? आरबीआई ने।
Who became the first female match officials in men's test cricket, यानी फोर्थ अंपायर जो बनी है मेंस टेस्ट क्रिकेट में, जो एक महिला है, इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में जो अभी हाल ही सीरीज हुई थी जिसमें इंडिया जीत गया था, तो उसमें पहली कौन महिला थर्ड अंपायर बनी है? तो ये बनी है Claire Polosak, Claire Polosak. Virendra Kumar Paul has been appointed as ambassador of India to which country, यानी वीरेंद्र कुमार पॉल ये एम्बेसडर बन गए हैं कौन सी कंट्री कंट्री के? तो ये बन गए हैं सोमालिया के, सोमालिया के। और जो सोमालिया की कैपिटल है वो है मोगादिशु, मोगादिशु कैपिटल है सोमालिया की। कौन सी कंपनी ने अभी virtual breakout room, virtual breakout room feature को इनेबल किया है या लॉन्च किया है? तो जैसे जूम ऐप होता है जिस पे हम मीटिंग अटेंड करते हैं कई सारे लोग मिलके, तो इसी टाइप का एक virtual breakout room feature launch किया है। तो ये किसने किया है? माइक्रोसॉफ्ट ने, माइक्रोसॉफ्ट ने। और माइक्रोसॉफ्ट के दो ऐप आपको याद रखना है, एक है काइजला, काइजला के आई जेड ए एल ए काइजला, और जो दूसरा ऐप है वो है अज्योर, अज्योर। ये भी आपको याद रखना है, ये भी माइक्रोसॉफ्ट का ही ऐप है। और माइक्रोसॉफ्ट ने अभी हाल ही में जो एक ट्राइबल लैंग्वेज थी, ट्राइबल लैंग्वेज गोंडी, गोंडी को ट्रांसलेट किया था किसने? माइक्रोसॉफ्ट में ही, जो कि एक ट्राइबल लैंग्वेज है। और अभी अभी एक बुक लॉन्च हुई है, right under your nose, right under your nose, तो इसको किसने लिखा है? इसको लिखा है आर गिरिधरन ने, आर गिरिधरन ने। Who has been appointed as new Chief Justice of Guwahati High Court? Guwahati High Court जो कि असम में है, असम की कैपिटल है दिसपुर। तो इसके जो चीफ जस्टिस नियुक्त किए गए हैं, तो ये कौन नियुक्त किए गए हैं अभी हाल ही में? तो ये नियुक्त किए गए हैं सुधांशु धूलिया, सुधांशु धूलिया नियुक्त किए गए हैं गुवाहाटी हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस। और जो सीजीआई हैं वो हैं S A Bobde, S A Bobde, Sharad Arvind Bobde. Which among the following is organising Udyog Manthan? Udyog Manthan आयोजित किया जाएगा 4 जनवरी से मार्च 2 तक, यानी 2 मार्च तक आयोजित किया जाएगा। और इसमें बेसिकली जो उद्योग धंधे हैं उनको कैसे बढ़ावा मिले, उनकी क्या परेशानियां हैं, उनको डिस्कस किया जाएगा। तो ये कौन आयोजित करेगा? ये करेगा D P I I T, D P I I T यानी department for promotion, department for promotion of industry and internal trade, Bureau of Indian standards ने अभी अभी सेलिब्रेट किया अपना फाउंडेशन डे 6 जनवरी को। 6 जनवरी को सेलिब्रेट किया फाउंडेशन डे। तो ये कौन सा फाउंडेशन डे था? तो ये था सेवेंटी फोर्थ यानी चौहत्तरवां फाउंडेशन था। कौन सी म्युनिसिपल कॉरपोरेशन ने अभी अभी लॉन्च किया है थैला Bank? थैला Bank तो ये लॉन्च किया है लखनऊ की म्युनिसिपल कॉरपोरेशन ने। और लखनऊ म्युनिसिपल कॉरपोरेशन जो नौवां म्युनिसिपल कॉरपोरेशन है जिसने लॉन्च किया है म्युनिसिपल बॉन्ड, पहला जो था वो था बेंगलुरु। और ये थैला Bank क्या होगा? इसमें जो सेल्फ हेल्प ग्रुप होती हैं यानी जिसमें महिलाएं होती हैं, तो वो इसको बनाएंगी जिससे उनकी आमदनी बढ़ेगी और उनको रोजगार मिलेगा। तो इसको लॉन्च किया है लखनऊ म्युनिसिपल कॉरपोरेशन ने। Which state has recently announced to provide green tag? Green tag provide करेगा गवर्नमेंट ऑफिसेस को और पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग जो ऑफिसेज हैं उनको प्रोवाइड करेगा ग्रीन टैग। तो ऐसा करने वाला कौन सा स्टेट है? तो ये है केरला। केरला। और के और ये किस स्कीम के तहत प्रोवाइड करेगा? ये प्रोवाइड करेगा हरित केरलम मिशन के तहत, हरित केरलम मिशन के तहत। और केरला में ही केरला का जो पहला मेगा फूड पार्क बना है, मेगा फूड पार्क बना है, वो बना है पलक्कड़ में, पलक्कड़ में। और पहला जो जेंडर डाटा सेंटर बना है वो भी बना है केरला में। और केरला ने ही मछुआरों के लिए परिवर्तनम, परिवर्तनम योजना की शुरुआत की थी। किसके लिए? मछुआरों के लिए, मछुआरों के लिए। और जो चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल होता है ये कहाँ पे मनाया जाता है? चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल तो ये मनाया जाता है मणिपुर में, मणिपुर की कैपिटल इम्फाल में, मणिपुर की कैपिटल इम्फाल में, जिसके जहाँ के सीएम हैं Birendra Singh, Birendra Singh. India's first fire park, India's first fire park ये कहाँ पे बना है? ये बना है भुवनेश्वर में, भुवनेश्वर जो कि है उड़ीसा की कैपिटल। और इस फायर पार्क में क्या होगा? बेसिकली बच्चों को इस पार्क में ये ट्रेनिंग दी जाएगी कि अगर कहीं पे आग लगती है तो उसको कैसे बुझाया जाए या उससे कैसे बचा जाए। तो ये इसके लिए बना है India's first fire park Bhubaneswar में। और भुवनेश्वर में है कलिंगा स्टेडियम, जहाँ पे होगा world men's hockey cup tournament 2023 में। और ये दो जगह पे होगा, एक भुवनेश्वर के कलिंगा में, एक राउरकेला में। राउरकेला में कहाँ? बीजू पटनायक हॉकी स्टेडियम में। और सबसे बड़ा, देश का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम भी बनना है कहाँ पे? उड़ीसा में।
कौन सा स्टेट है जिसने अभी लॉन्च किया है एक मोबाइल एप्लीकेशन जिसका नाम है सतर्क नागरिक? सतर्क नागरिक इसको किसने लॉन्च किया है? तो इसको लॉन्च किया है मनोज सिन्हा ने। मनोज सिन्हा जो लेफ्टिनेंट गवर्नमेंट है जम्मू एंड कश्मीर के, मनोज सिन्हा, इन्होंने लॉन्च किया है। तो ये सतर्क नागरिक किसने कहाँ पे लॉन्च हुआ? जम्मू एंड कश्मीर में, जम्मू एंड कश्मीर में। और जम्मू एंड कश्मीर में ही बनना है cable bridge, cable bridge, cable bridge जिसको बोलते हैं अंजी खाद ब्रिज, अंधी खाद ब्रिज, ये भी आपको याद रखना। India's first indoor ski park, India's first indoor ski park ये कहाँ पे बनेगा? इंडोर स्की पार्क ये बनेगा कुर्फी में, यानी कुफरी में। तो ये है हिमाचल प्रदेश में, इंडोर स्की पार्क हिमाचल प्रदेश में। एक हाई लेवल कमेटी बनी है किसके चेयरमैनशिप के अंदर, जो ये डिसाइड करेगी कि जो वन ट्वेंटी फिफ्थ बर्थ एनिवर्सरी है सुभाष चंद्र बोस जी की, जो कि अब मनाई जा चुकी है तेईस जैन तेईस जनवरी को, तो इनकी जो बर्थ एनिवर्सरी है ये काफ़ी धूमधाम से मनाई जाए। तो इसको देखने के लिए एक कमेटी बनी है हाई लेवल की, उसके चेयरमैन कौन है? तो ये हैं खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी। और अभी हाल ही में हावड़ा कालका मेल, हावड़ा कालका मेल का नाम चेंज करके नेताजी एक्सप्रेस ट्रेन कर दिया गया है। और उड़ीसा में एक बस टर्मिनल है जिसका नाम किया गया है नेताजी सुभाष चंद्र बोस बस टर्मिनल, और ये है कटक में, और कटक ही है नेताजी सुभाष चंद्र बोस की का जन्म स्थान, तो ये भी आपको याद रखना है। अभी अभी कौन से Bank ने एक सौर सैलरी अकाउंट, सौर सैलरी अकाउंट प्रोवाइड करेगा banking services to army personnel के लिए, यानी आर्मी के लिए एक सौर सैलरी अकाउंट प्रोवाइड करेगा कौन सा Bank? तो ये प्रोवाइड करेगा बंधन Bank, बंधन Bank. और इससे आपको कंफ्यूज नहीं होना है, एक इससे मिलता जुलता ही है सौर केजीसी कार्ड, सौर केजीसी कार्ड, तो इसको लॉन्च किया था एचडीएफसी ने, एचडीएफसी ने। तो इससे आपको कंफ्यूज नहीं हो रहा, सौर केजीसी कार्ड है एचडीएफसी का और सौर सैलरी अकाउंट है ये है बंधन Bank का। अभी हाल ही में आपको पता होगा इक्यानवा इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल आयोजित किया गया गोवा में। तो इसमें जो फोकस कंट्री था वो कौन था? फोकस कंट्री ये था बांग्लादेश, बांग्लादेश। और बांग्लादेश की जो कैपिटल है वो है ढाका, करेंसी है टका। प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना। और जो अभी हाल ही में हमने 26 जनवरी को बहत्तरवां गणतंत्र दिवस मनाया, उसमें बांग्लादेश की सैन्य टुकड़ी ने भाग लिया था। बांग्लादेश की सैन्य टुकड़ी ने भाग लिया था। और 26 जनवरी को ही भावना कांत ने परेड दिवस के दिन पहली महिला ये बन गई हैं भावना कांत, जिन्होंने फायर फाइटर प्लेन उड़ाया है परेड के दिन। तो ये भी आपको याद रखना। रिलायंस इंफ्रा ने अभी अभी चौहत्तर परसेंट का स्टेक पीकेटीसीएल का बेच दिया है। किसको बेच दिया गया है? इंडी ग्रिड को बेच दिया है 74 परसेंट का स्टेक जो शेयर था। तो ये बेचा है, तो ये कितने अमाउंट का बेचा है? तो ये बेचा है 900 करोड़ का। यानी 900 करोड़ में रिलायंस इंफ्रा ने चौहत्तर परसेंट का जो शेयर था पीकेटीसीएल का, वो इंडी ग्रिड को बेच दिया है। और आपको पता होना चाहिए कि रिलायंस ने अभी अभी तीन बड़ी कंपनियां खरीदी हैं, जिनमें जो इम्पोर्टेंट है वो है वो है नेटमेड्स। नेटमेड्स जो कि एक फार्मेसी कंपनी है, इसको खरीदा है रिलायंस ने। और एक है urban ladder, urban urban ladder, इसको भी रिलायंस ने खरीदा है। और फ्यूचर का जो पूरा रिटेल बिजनेस है वो भी खरीदा है रिलायंस ने, यानी फ्यूचर रिटेल फ्यूचर रिटेल को भी खरीदा है रिलायंस ने। तो इस वीडियो में बस इतना ही। आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसको लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करना, ताकि हमें पता चले कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। और इसका जो सेकंड और थर्ड पार्ट है वो बहुत ही जल्द इस चैनल पे अपलोड होगा, तो बने रहिए हमारे साथ। तब तक के लिए study hard, be happy, be positive and always keep smiling.